नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। आज कोलकाता और हैदराबाद के बीच में IPL का फाइनल मैच खेला जाएगा, जो कि चेन्नई में शाम को साढ़े सात बजे होगा। तो इस मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे, क्या हमारा प्रेडिक्शन होगा और आज के मैच में कैप्टन और vice captain की सबसे अच्छी चॉइस कौन सी है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक ग्रैंड लीग विन नहीं की तो ये आखिरी मौका है और इस वीडियो को देखकर आप यहां पर तीन करोड़ का प्राइज विन कर सकते हो। तो मैं आपके लिए आज यहां पर पांच टीम लेकर आया हूं। अब आज के मैच में आपको यूनिक टीम भी देखने को मिलेगी, क्योंकि आज के मैच में यूनिक टीम से ही आप यहां पर ग्रैंड लीग विन करोगे। अभी दोस्तों पिछला मैच था इसी मैदान पर राजस्थान का और हैदराबाद का, जिसमें स्पिनर को ज़्यादा हेल्प मिली थी। तो इस मैच में भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर और ऑलराउंडर को अपनी टीम में सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की। तो दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो विकेट कीपर सेक्शन में दो ऑप्शन है, हेनरी क्लासेन और यहाँ पर रहमतुल्लाह गुरबाज। तो यहाँ पर हम हेनरी क्लासेन के साथ जाएंगे, इसको अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे। और दोस्तों हेड टू हेड की बात करें तो पिछले पांच मैच में से कोलकाता ने चार मैच विन किए थे। तो आज के मैच में कौन सी टीम यहाँ पर स्ट्रॉन्ग होने वाली है, तो कोलकाता मुझे लगता है कि इस मैच को विन कर जाएगी। तो यहाँ से हेनरी क्लासेन तो हमारा फिक्स प्लेयर हो गया। बैटिंग साइड की बात करें तो टी हेड अभिषेक शर्मा, अभिषेक शर्मा ने पिछले मैच में बॉलिंग भी करवाई थी, तो इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है। और उसके बाद श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर। तो दोस्तों पिछले मैच में श्रेयस अय्यर ने यहाँ पर पचास रन की पारी खेली थी और वेंकटेश अय्यर दोनों ने फिफ्टी प्लस की पारी खेली थी। और वहीं यहाँ पर अभिषेक शर्मा और टी हेड, इन दोनों, ये दोनों प्लेयर फ्लॉप गए थे और मिचेल स्टार्क ने तीन विकेट निकाले थे। और आज के मैच में यहाँ पर मैं टी हेड, अभिषेक शर्मा और यहाँ पर इन दोनों प्लेयर में से एक प्लेयर को ही अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा। तो यहाँ से मैं श्रेयस अय्यर को अपनी टीम में सिलेक्ट करता हूँ। मार्कराम, तो ये प्लेयर आज के मैच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ग्रैंड लीग के लिए सबसे बेस्ट पिक है, क्योंकि सिलेक्शन परसेंटेज कम है। इसके अलावा आज के मैच में अगर पिच स्पिन को सूट करती है तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फिर ये ओवर करवाएगा, कम से कम दो से तीन ओवर भी करवाएगा, क्योंकि ओपोनेंट टीम की बात करें तो कोलकाता में लेफ्ट हैंडर ज़्यादा, जैसे कि वेंकटेश अय्यर, सुनील नारायण, रिंकू सिंह, इस तरह से। तो इस वजह से ये इंपॉर्टेंट पिक होगा आज के मैच में। सिलेक्शन परसेंटेज कम है। और यहाँ पर राहुल त्रिपाठी है, जिसने इस टीम के अगेंस्ट शानदार पचास रन की पारी खेली थी।
तो यहाँ से अभी के लिए मैं तीन प्लेयर को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो सुनील नारायण ओपन करेगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आंद्रे रसल, नीतीश रेड्डी और यहाँ से एस अहमद जो कि इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में खेलने वाले हैं। तो यहाँ से मैं सुनील नारायण और आंद्रे रसल दोनों को अपनी टीम में फिक्स रखूंगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो पैट कमिंस जो कि बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा, तो इसको मैं अपनी सभी टीम में ट्राई करूंगा। नटराजन अगर हैदराबाद की फील्डिंग आती है तो इसको मैं अपनी सभी टीम में फिक्स रखूंगा। वरुण चक्रवर्ती आज के मैच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप इसको हर कंडीशन में अपनी टीम में ट्राई कीजिए। और यहाँ से भुवनेश्वर कुमार है, मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा। तो दोस्तों मिचेल स्टार्क ने तीन विकेट निकाले थे। तो यहाँ से अगर ओपन की बात करें तो यहाँ पर सनराइजर हैदराबाद में टी हेड अभिषेक शर्मा पिछले मैच में फ्लॉप गए थे, तो इसी वजह से इसको विकेट मिल गए थे। अगर आप इनको अपनी टीम में रखते हो तो उस कंडीशन में फिर आप हर्षित राणा को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैं मिचेल स्टार्क को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। और यहाँ से जयदेव उनाडकर है जो कि हैदराबाद की फील्डिंग आती है तो उस कंडीशन में आप इसको ट्राई कर सकते हो। और उसके बाद मयंक मार्कंडे, हो सकता है आज के मैच में इसको खेलने का मौका मिले, क्योंकि पिच अगर स्पिन को शूट करेगी तो ये हमारे लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही बड़ी चॉइस बन जाएगी। और इसके अलावा वी अरोड़ा है और कुछ खास है नहीं। तो यहाँ से मैं अभी के लिए नटराजन को अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा और एक प्लेयर और बच गया। तो दोस्तों एक प्लेयर अब आपको कौन सा सेलेक्ट करना है, तो यहां से मान लीजिए जो भी टीम पहले फील्डिंग करे, अगर यहां पर कोलकाता की फील्डिंग आती है तो आप यहां पर हर्षित राणा के साथ भी जा सकते हो, जैसे कि हर्षित राणा को अपनी टीम में सेलेक्ट कीजिए। और इसके अलावा आप फिर और क्या कर सकते हो, हर्षित राणा को ड्रॉप करके भुवनेश्वर कुमार के साथ जा सकते हो, एक ये भी आप कर सकते हो। इसके अलावा इसको फिर आप यहाँ से एस अहमद के साथ जा सकते हो। और इसके अलावा अगर आप बैटिंग साइड की बात करें तो यहाँ पर फिर आपको क्या करना है, वेंकटेश अय्यर या फिर ए मार्कराम, इन दोनों में से एक को ट्राई करना है इस तरह से। अब बात करते हैं फिक्स प्लेयर की। तो फिक्स प्लेयर आज के मैच में विकेट कीपर सेक्शन में Heinrich Klaasen, T Head, Sunil Narine, Andre Russell और यहाँ से पैट कमिंस, वरुण चक्रवर्ती, इनको हम अपनी सभी टीम में फिक्स रखेंगे। अब यहाँ से मिचेल स्टार्क, तो दोस्तों अगर मान लीजिए यहाँ पर कोलकाता की पहले बैटिंग आती है तो मैं नटराजन को अपनी सभी टीम में फिक्स रखूंगा और फिर यहां से मैं वेंकटेश अय्यर को अपनी टीम में फिक्स रखूंगा। अब बात करते हैं कैप्टन vice captain की। तो कैप्टन यहाँ पर सुनील नारायण को बनाइए, हेनरी क्लासेन, टी हेड, ये तीन प्लेयर हो गए। और इसके अलावा आंद्रे रसल, इनको हम अपनी सभी अपनी टीम में कैप्टन vice captain रोटेट करके मल्टीपल कॉम्बिनेशन तैयार करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आप differential captain vice captain try करना चाहते हो तो अगर कोलकाता की बैटिंग आती है तब आप यहां पर क्या करोगे, वरुण चक्रवर्ती को कैप्टन vice captain बना सकते हो। और उस कंडीशन में यहां पर आप देखो तो नीतीश रेड्डी को मैंने ड्रॉप किया है और इसके अलावा यहां पर राहुल त्रिपाठी इस टीम में नहीं है, तो इस वजह से ये यहाँ पर कम से कम तीन विकेट निकाल सकता है। तो कोलकाता की बैटिंग आती है तो आप इसको वाइस कैप्टन बनाए, फिर कैप्टन रोटेट कीजिए, जैसे कि इसको कैप्टन, इसको कैप्टन, इसको कैप्टन, इस तरह से। और अब हम अपनी सभी टीम को ओपन करके देखते हैं। और दोस्तों Telegram chennel से आपको जरूर से जुड़ना है, क्योंकि टॉस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रोवाइड करते हैं, small league plus grand league दोनों की। तो इसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस लिंक पर जाइए और सीधा हमारे Telegram chennel पर पहुंच जाइए। अगर लिंक से ओपन हो तो आप सर्च करके भी हमारे रियल चैनल से जुड़ सकते हो। काफ़ी सारे आपको फेक चैनल भी दिखाई देंगे, लेकिन आपको इस लिंक को ध्यान से मैच करना है। यही रियल चैनल की एकमात्र पहचान होती है, क्योंकि इसको कोई भी कॉपी नहीं कर सकता। तो ये मैंने आपके लिए पांच टीम बनाए हैं और इसमें आपको रिस्की यूनिक टीम भी देखने को मिलेगी। सबसे पहले तो ये हमारी पहली टीम है, इसमें मैंने हेड को कैप्टन बनाया और सुनील नारायण को वाइस कैप्टन। इसको वाइस कैप्टन क्यों बनाया? क्योंकि ये बाद में किसका विकेट निकाल सकता है, अभिषेक शर्मा का विकेट निकाल सकता है, प्लस बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा। और वहीं उसके बाद आपको बस चेंज क्या करना है, वेंकटेश अय्यर इस प्लेयर को रोटेट कीजिए और इसकी जगह आप श्रेयस अय्यर के साथ जा सकते हो, गुरबाज को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो इस तरह से आपको चेंज करना है। इसके अलावा दोस्तों आंद्रे रसल ने भी एक टीम में इसी टीम के अगेंस्ट बहुत ही बड़ी पारी खेली थी फिफ्टी प्लस की, तो ये भी आपके लिए अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की। और दूसरी टीम को देखें तो ये हमारी दूसरी टीम है। अब इसमें मैंने सुनील नारायण को कैप्टन बनाया, हो सकता है शुरुआत में ही अपना ओवर कर, करने आए और वहीं ये अभिषेक शर्मा का विकेट निकाल दे, इसके अलावा बैटिंग से आपको पॉइंट दे, तो इस वजह से इसको मैंने कैप्टन बनाया। और फिर यहाँ पर हेनरी क्लासेन को वाइस कैप्टन बनाया और मिडिल में वरुण चक्रवर्ती विकेट निकालेगा और फिर यहाँ पर एस अहमद को बैटिंग करने का मौका मिलेगा। तो ये टीम मैंने कोलकाता के फेवर में बनाई है। तीसरी टीम को देखें तो ये हमारी तीसरी टीम है। अब हमारी यूनिक टीम आपको देखने को मिलेगी और इसमें भी मैंने अभिषेक शर्मा पर रिस्क लिया और हेनरी क्लासेन को मैंने कैप्टन बनाया। और यहाँ पर भी आप देखो तो शुरुआत में मिचेल स्टार्क का जो कि विकेट निकालेगा, मिडिल में वरुण चक्रवर्ती विकेट निकालेगा। और इस टीम में भी यहाँ पर आप देखो तो मैंने चार चार बॉलर को ट्राई किया, यानी कि दोनों तरफ से विकेट गिरते हैं, तो ये टीम हमारे लिए बेस्ट होगी। ये लंबी इनिंग खेलेगा और ये डेथ में रन बनाएगा। इसी तरह से इसके विकेट गिरेंगे तो यहाँ पर फिर आंद्रे रसल डेथ में अच्छे खासे रन फोड़ेगा। और अब हम अपनी चौथी टीम को देखें तो ये हमारी चौथी टीम है। अब दोस्तों इस टीम में मैंने रिंकू सिंह को ट्राई किया और आंद्रे रसल को कैप्टन बनाया, जो कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देगा। और इसमें मेरे पास टॉप ऑर्डर के दोनों बैट्समैन है और मिडिल को मैंने ड्रॉप किया है, जैसे कि राहुल त्रिपाठी, नीतीश रेड्डी, मार्क राम। तो मिडिल में कौन विकेट निकालेगा? वरुण चक्रवर्ती विकेट निकाल सकता है। इसके अलावा आंद्रे रसल भी विकेट बॉलिंग से विकेट आपको निकाल कर देगा। और यहाँ पर रिंकू सिंह है, इसका मतलब ये बैटिंग से भी आपको अच्छे खासे पॉइंट देगा। और यहाँ पर आप फिर मैंने बॉलर को ट्राई किया जो कि शुरुआत में विकेट निकालेंगे। और अब हम अपनी फाइनल टीम को देखें तो ये हमारी फाइनल टीम है। अब इस टीम में भी मैंने ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बॉलर को ट्राई किया और ये टीम मैंने थोड़ी सी बैलेंस टीम बनाई है। अब इस टीम में यहाँ पर मैंने आंद्रे रसल को कैप्टन बनाया। इसको कैप्टन बनाने का रीजन क्या कि यहाँ पर मेरे पास कोलकाता के कम ही बॉलर है, जैसे कि मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा को मैंने ड्रॉप किया, तो इसका मतलब फिर ये यहाँ पर विकेट निकालेगा और फिर बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे सकता है और सुनील नारायण भी शुरुआत में रन बनाएगा और विकेट निकालेगा। तो ये बैलेंस टीम है, थोड़ी सी मैंने कोलकाता के फेवर में बनाई है क्योंकि यहाँ पर मेरे पास हैदराबाद के कम ही बॉलर है, जैसे कि पैट कमिंस और दो, ये दो ही बॉलर है और फिर ये मैच को फिनिश करेंगे। तो ये इस टीम का लॉजिक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मैंने दो ही बॉलर को क्यों ट्राई किया, क्योंकि यहाँ पर मार्क राम भी बॉलिंग से आपको पॉइंट दे सकता है, तो ये विकेट निकाल सकता है वेंकटेश अय्यर का भी। तो आप चाहो तो इस प्लेयर पर रिस्क लेकर इसकी जगह रिंकू सिंह के साथ भी जा सकते हो। तो इस तरह से आपको कॉम्बिनेशन को रोटेट करना है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.